दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दुनिया के पाच सबसे रेरस्ट स्नेक्स के बारे में दोस्तो ये साप बाकी सापों की तरह मामूली नहीं होते ये साप लाखो करोडों में एक पाय जाते हैं तो चलिए दोस्तो हम आपको मिलवाते हैं इन सापों से दोस्तो वैसे तो साप अपने शिकार को पकड़ने के लिए अपने मूँ का इस्तमाल करते हैं और सिर्फ और सिर्फ अपनी पूच को ही हिलाता है फिर जैसे ही किसी जानवर की नजर इसकी पूच पर पढ़ती है तो वो जानवर मकडी समझ कर उसका शिकार करने चला जाता है और तब ही ये साप उस जानवर को ही अपना शिकार बना लेता है दोस्तो ये साप birds, frogs को खाना काफी जादा पसंद करते हैं और ये साप western इरान की पहड़ियों में पाए जाते हैं नमबर टू, double headed snake दोस्तो दुनिया के सबसे rarest snakes में से एक ये साप बेहद अनूखे होते हैं इन सापो के दो सिर होते हैं और इनके दोनों सिर अलग-अलग तरीके से काम करते हैं दोस्तो अगर आप इने खाना देंगे तो इसके दोनों सिर अलग-अलग खाना खाएंगे और मज़ेदार बात तो ये है कि अगर दोनों सिरों में से किसी एक का खाना जल्दी खत्म हो जाता है तो दूसरा सिर उसका खाना छीनने की गोशिश करता है इन सापों के दोनों सिर एक दूसरे पर आटैक भी करते हैं दोस्तो आपको जानकर हैरानी होगी कि इन सापों की कीमत मार्किट में एक करोड रुपे से भी जादा है दोस्तो इन सापों को कीडे मकॉडों के साथ साथ चूहे खाना काफी जादा पसंद है दोस्तो ये साप ग्रीन, वाइट, बलैक और ओरंज कलर में पाए जाते है दोस्तो आस्ट्रेलिया में पाया गया ये पाइथन इसने कितना अनोखा था कि इसने सभी को चोका दिया आपको इसके नाम से ही समझा गया होगा कि इस साप की तीन आखे थी दोस्तों ये साप आस्ट्रेलिया में पाया गया था जब ये सिर्फ और सिर्फ तीन महीने का ही था पर दरसल जब ये साप मिला तो इसकी कुछ दिन बाद ही मिर्ति हो गई दरसल दोस्तों ये साप कुछ खापी नहीं पा रहा था और यिसी वजह से इसकी भूग के कारण मौत हो गई दोस्तो इस साप की लंबाई 40 cm थी आपको बता दें ये साप इतना जादा रेर था कि इस साप के बाद कोई भी तीन आखो वाला पाइधन नहीं पाया गया नमबर 4 वाइट स्नेक दोस्तो ये साप रेरेस्ट स्नेक होने के साथ साथ दुनिया के सबसे ब्यूटिफूल स्नेक्स की लिस्ट में भी शामिल है ये साप पूरा सफेद होता है और इसकी आखे लाल होती है जो की से बहुत खूबसूरत बनाती है दोस्तों ये साप इतना rare होता है कि एक white snake 20-30,000 snake से पैदा करने के बाग होता है दोस्तों ये साप जंगलों में जादा समय तक जिन्दा नहीं रह पाते क्योंकि सफेद रंग होने की वजह से ये साप जल्दी से नजर में आ जाते हैं और फिर कोई भी शिकारी ये जंगली जानवर इन्हें अपना शिकार बना लेते हैं दोस्तों इन सापों की लगबग उम्र 40 साल होती है दोस्तों इस साप का नाम सुनकर आप सोच रहे होंगे कि ये साप उड़ते होंगे लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है दरसल दोस्तों ये साप अपने शिकार को पकड़ने के लिए एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर 10 मीटर तक की छलांग मार सकते हैं जिससे की देखने पर ऐसा लगता है जैसे की ये साप उड़ रहा हो पर असल में ऐसा नहीं है ये साप मलेशिया, फिलिपेंस, सिंगापोर और इंडोनेशिया में पाए जाते हैं इन सापों को फ्रॉक्स और छिपकली खाना बेहत पसंद है तो दोस्तों आपको इन पाचों में से कौन सा साप सबसे ज़ादा अच्छा लगा और क्या आपने इन में से किसी साप को कभी देखा है हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताना और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तकिली बाइबाइ